असलाम लेकूम, वेल्कम टू यासमीन हुमा खान की जन, आज हम बनाने वाले हैं स्टू, जिसके लिए हमने ले लिया है 750 ग्राम चिकन, और 400 ग्राम प्याज, जो हमने बारी काट ली है, 300 ग्राम टमाटर हैं हमारे, जाधा सुराख नाले, हरे हरे ले और दो बड़े चमचे जिजर गालिक पेस्ट, हाफ टी स्पून टर्मिक पाउडर और हाफ टी स्पून हमारे है ये सौंफ साबुत सौंफ और एक टी स्पून साबुत धनिया, 10-12 ये पीली मिर्चे हैं साबुत और दो बड़े चमचे कोरियंडर पाउडर, 7-8 हरी मिर्चे हैं, 10-12 लोंगे, आधा चमच काली मिर्चे, 6 हरी इलाइची, एक बड़ी इलाइची और दाल चीनी जावित्री जायफल, तीन पत्ते तेज बात के, एक बड़ा चमचा हमारा सॉल्ट है, इसा आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं, 200 ml ओइल है, 50 ml हमारा तही है, यह भी हम इसी में डालेंगे, सबसे पहले हमने कड़ाई गरम करने के लिए रग दी है, और इसमें डाल देंगे हम ऑईल, यह में तोड़ा अच्छा गरम होने देंगे, हमारा ओयल तेज हो गया है, अबीसमें सबसे पहले अब दालेंगे, बूल लेंगे ज्यादा सुरफ भी नहीं करनी है यह पस्थालिके तो नम हो जाए इसके उपर डाल देंगे हम जिंजर और गालिक पेस्ट और डाल देंगे हम गर्मसाला सारक पत्ते भी राल लेंगे इसे हलका सा भूम लेते हैं इसमे हम डाल देंगे मसाले यह मिर्चों के दो-दो पीसिस कर लिए है मैंने साबुत मिर्चों के और यह सोंप को हलका सा गोट लिया है सारे मसाले हम इसमें इस वक्तायक कर देंगे और फिर इसी में हम डाल देंगे टमाटर तो भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे करीव एक मिलाट अच्छी तरह भूम के लिए पास दिन से खुला ही पकाएंगे क्योंकि चिकन बहुत जल्दी गई जाता है इसमें एक चमज हमने नमक डाल दिया है कम सकब हम इसे 10 मिनट खोल कर ही पकाएंगे क्योंकि चिकन हमारा गल जाएगा और इसके टमाटर वगेरा सारे गल जाने चाहिए तब तक हम इसे पकाएंगे मगर खोल कर ही पकाएंगे इसको अब हम इसमें डाल देंगे यह पेटा हुआ और जो हरी मिचे हैं अमने एक में से दो तीन-तीन पीसिस कर लिया है वह भी डाल देंगे अज़स अच्छी तरह से चला कर यह डंडी समीत हमने हरा दिनिया काटा है वह भी इसमे थोड़ा सा डालेंगे और इसको चला कर दूद अच्छी तरह से अच्छी तरह से मिक्स करके अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे पांस मिनट कवर करके पकाएंगे बिंकुछ स्लो फ्लेम पर हमारी इसको पकते हुए साथ मेंट हो गये हैं और इसका पानी बिलकुल ख़त हो गया है देखिए आप और इसमे जो खुजबुआ है वो सारी इसके अंदर व्रेज गई है बहुत ही ज्यादा अब इसमें हम यह पक गया है अब इसमें नाल देंगे हम थोड़ा सा गरा मसाल बाउडर और थोड़ा सा हारा धनिया डालकर इसे डिशाउट कर लेते हैं चिकन इस्टू बनकर हमारा तयार है यह बहुत ही मज़ेदार और बहुत अच्छा बना है इसके अगर आपको कुछ भी सवाल हो तो आप कोमेंट बॉक्स में जाकर कोमेंट कर सकते हैं और मेरे चै के साथ हम पेर मिलेंगे तब तक के लिए टेक केर और बाबाई